गाइस आज का वीडियो अवुजा का BTZ 13 अमलिफायर के उपर है और इस अमलिफायर के उपर एक भायने स्वाल क्या है स्वाल इस टाइब के आए कि इस अमलिफायर को लेकर हम लोग एक छोटा सटब रेडि करना चाहते है जैसे कि दो बेस और दो टॉप का और यह क्या सेव होगा यह चलेगा फिर नहीं चलेगा कितना प्राज आ सकता है इसके उपर एक वीडियो बनाएए तो इस तरह भाय का सि तो आप लोग देख सकते हैं इसे अमलिफायर के बारे में जिकरी के आए मतलब अपका ऊजया का थे तरह बाकी में आप लोग जहनते होंगे और यह पर काफी पोब्लाए यह सब्सें ज्यदा लोड लेने वाला हें यह होता है क्यूंकि यह होते हैं मतलब बार डिवाइड क आपको speaker output मतलब अलग-अलग option मिलेगा, back side और आगे side दोनों चीज आपका अलग-अलग section मिलेगा, zone B के लिए अलग, zone A के लिए अलग option मिलेगा, मतलब आप लोग zone B को बंद करके भी चला सकते हैं, फिर off करके भी चला सकते हैं, मतलब यह सब कुछ system इसमें दिया है, मतलब य चले आगे बात करूंगा, इस अनिपार की कुछ detail, जैसे कि इसका armes power क्या है, तो armes power की बात करूं, देखे, zone A और zone B, same है, जो कि armes power 500, zone A, zone B, और maximum power इसका दिया है, जो कि काफी बढ़िया है, जो कि 750 प्लाच 750 दोनो zone B, और इसका frequency की बात करूंगा, इसमें आपको दिनों मिलेगा, पचास आर से लेकर, 15,000 तक दिनों मिल जाए, तो काफी अच्छे इसमें आपको frequency response दिया है, और साथ इसका बात क इसका, two ohm का option नहीं दिखने मिलेगा, only up का eight और four ohm का option दिखने मिलेगा, और दोनो zone के लिए अलग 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 इसमें option दिनों मिलेगा, और आगे बात करूंगा, इसका power supply, मतलब AC में, मतलब किस तरह चला सकते, voltage, तो देखे, AC में बात करूंग, इसमें आपको 220 से लेकर चलाना पड़ता है, और इसका बात करूंगा, DC में आपको 36 बोल्ड में रिक्मेंट करता है, मतलब, आपको कार का तीन बेटरी लेना पड़ेगा, और उसे आपस में connection करके, आप लोग इसे चला सकते हैं, लेकिन जातर इसे लोग लाइन से चलाते हैं, तो आप लोग कोशि है, इसलिए इसमें आपको बेट ज़्यादा है, और चले जानते हैं, इस अनलिफायर की प्राज कितना आपको पढ़ने वलाए, तो देखें, इस अनलिफायर की प्राज अपका 38,000 से लेगा, 40 या फिर किसी जगा पर 42 तक भी जा सकता है, इनिक रेंज में इनिफायर मिल ज सकते हैं, मतलब 2 base और 2 top, जिस तरह भाय का कहना है, क्या हो सकता है, या फिर नहीं होगा, इसके बारे में, मतलब भाय ने बताने के लिए कहा है, तो मैं आप से बता दूं, देखें, यह possible है, मतलब आप लोग 1 mini serve ready कर सकते हैं, इस अलिफायर में आप लोग 2 base या फिर 2 top भी base आपका ज़्यादा voltage का नहीं रहेगा, मैं आपको पहले बता देता हूं, क्योंकि यह Amilipar आपका only 1000 voltage का है, तो इस ही इसाप समलोग base लेंगे, तो कितना voltage का ले सकते हैं आप लोग, तो देखें, इसमें आप लोग 650 voltage का SP का ले सकते हैं, यह फिर आप लोग complete आउजा का ए SP का ले सकते हैं, फिर इससे, अटरेंची का 600 voltage का आता है, तो आप लोग भी ले सकते हैं, अधर बेंड का आता होगा, तो आप लोग उससे भी ले सकते हैं, हलाकि इस बड़ो में आउजा का SPR में आपको बताने बला हूं, जो की ले सकते हैं, आप लोग complete इसी base को भी पड़ेगा, और इसका एक piece की प्राज की बात कुरूं, यह आपका 17-18,000 की बीच मिलता है, अभी थोड़ा सा प्राज और भी बर सकता है, करीव 18-20,000 मान सकते हैं, जो उनली एक base का, तो इतनी range में आप लोग को पकड़ के ले जाना पड़ेगा प्राज, और उसी साब से आप लोग इस base को खरिश सकते हैं, तो approach मान सकते हैं, जो कि दोपीस मतलब, आप लोग मान सकते हैं, जो 38-40,000 हो जाएगा, और चले आप बात करूंगा, अगर आप लोग को टॉप लेना है, तो कितना range का top ले सकते हैं, देखें, इसके लिए आप लोग cabinet अलाग से ले जाए, और इसे आप लोग fitting कर सकते हैं, मतलब, complete top बना सकते हैं, अगर आप लोग करना है, तो किसे कर सकते हैं, तो देखें, इसके लिए आप लोग 200 ऐच के speaker रिविच कर सकते हैं, मैं आपको उसी हिसाब से बता हूँ, मतलब, एम्लिफायर हिसाब से बता रहा हूं, 200 ऐच यह पर में 300 आगर अर्मेस पर करेंगे तो यह एपरोंग्स 230 आर्मेस पर निकालता है तो आप लोग 2500 आज का भी मानेंगे तो कोई दिक्क्यत नहींगा यह इतने रेंज हेंडल कर देगा मतलग इतने वड़ाज तक सपोर्ट करेगा तो आप लोग यह वाला मोडल को यूज कर सकते हैं इसका प्राज थोड़ा सा ज्यादा आपको दिगनों मिलेगा पचपांसो रुपिया से लेकर आप लोग शेजार मानझ सकते हैं इसाई अपको बढ़ते जारा है सभी के प्राज बढ़ रहा है इसलिए मग आपके अरिया में थ्षा कर देख सकते हैं और इस तरह आपका दो टोब रेडी हो जागा और केमिनेट की प्राज की बात करूं तो यह एपरोस आपका 13-14 फिर 15,000 प्यार में आपको मिल जागा मिडियम टाइप के में बात करा हूं इस तरह दो टोब रेडी कर सकते हैं अब बात करूंगा इन दो बेस और इन दो टोब को इस सब्सक्राइब कर सकते हैं और यह कैसे चला पाएगा वह भी जान लते हैं सबसेलों बात रहूंगा देखें इस अमिलिफार की वाटाइज में आपसों को पहले बता दिया हूं जो कि आर्मेस पर आपका 500 और मैक्सिम पर आपका 750 मैक्सिम पर मतलब एमिलिफार हिसाब से 750 लोट यह जलेगा कोई भी दिक्क्राइगा कंटिनुएस मतलब आराम से चल सब्सक्राइगा अगर बात किया सेटप की ओर तो देखें आपका 220 बनता है जो कि 650 प्लाच 650 मतलब तेरे सब्सक्राइग बनता है और यह लिफार दोनों जोन में फोरूम का सपोर्ट है मतलब आप लोगा देंगे यह तो परफेक्ट ठीक है मतलब चल सकता है अगर दूसरा टूम का कोई भी सपोर्ट नहीं मतलब टूम का कोई भी ओप्सन ही नहीं है तो आप लोग केनेक्शन कैसे करेंगे तो केनेक्शन आप लोग सिरीच करके लगा सकते मतलब दोनों टॉप कर सकते हैं लेकिन मैं आप सब को और भी एक चीज बताएता हूं देखें यह लिफार टूम तो नहीं है लेकिन टूम के जगा फोर्म में केनेक्शन कर देंगे तो भी चलेगा जियां आप सब को बता दूँ इस तरह कनेक्शन बहुत ही लोग करते हैं और अभी तक भी चला रहें अभी तक दिक्कत नहीं है किसी भाय का लेन आप सब को चीज बता दूँ देख लेकिन इसमें प्रोड़ लेने वाला होता है अगर बहुत ही जदा लोड डालेंगे तो भी चल सकता है कि इतना जदा पेशा ले रहा है तो इतना लोड लेना भी इसका हक है मतलब बहुत ही जोर रहें तो इसका काम अच्छा करता है मतलब एकज़ा वटेच अमलीफार फिर भी बहुत ही जदा दोजार करीब पजिसोड़ेच का भी लोड ले लेता है तो आप लोग इस तरह मतलब लोड देगा चला सकता है मतलब कोई एटम बला टॉप मतलब कर सकते हैं दो पीस अराम चलेगा जोकि आपका फोरुम में कनेक्शन होगा क्यूंकि एक टॉप आपका एटों का होता है तो इसी प्रकार दो टॉप की मिलाएंगे तो आपका फोरुम बनेगा तो आप लोग चला सकते हैं यह सेटब कोश्टली पराज देखा जाए यह नहीं था और वीडियो के सला कर्मेंट और लाइक करके बताएं